सबी प्यारे साथियों को करती हूँ मैं नमस्कार मैं शालनी वर्मा सबका स्वागत करती हूँ आज आपको बताने जा रही हूँ कुछ ऐसी मौनिंग हैबिट्स जिनको अपना कर आप सफल हो सकते हैं यादनी की सकस होने के लिए कौन आप आप में डालनी चाहिए जिनसे कि आप बहु को पर पहुंच सकते हैं शुरुआत हम करते हैं पहली आप सब्सक्राइबस्वालिवा सबका मकसत क्या है साहिसे खामोशी युनद करें अपने मन को दिमाग को शांत करना, तो वो पहला हत्यार जो कि आपको सफलता तक ले जा सकता है, वो है खामोशी, क्या करें, सुबह उठें, साइलिंस रहें, थोड़ा दिर शांत बैठें, शांत मन से, शांत चित से, ईश्वर को याद करें, यूनिवर्स से बात करें, चाहे कुछ भी करें, या अपने इनर जर्नी करें, लेकिन शांत थोड़ा दिर बैठना सीखें, जब आप थोड़ा दिर खामोश होकर बैठते हैं, भले ही ध्यान में बैठें, या सिर्फ ऐसे ही, आखे बंद करके मन को शांत करें, तो तब भी, आपका मन, आपका शरीर पूरी तर ऐसे रिलाक्स होने लगता है, 2013 में एक रिसर्च भी हुआ, जिसमें भी चीजें सामने आई, कि जब आप शांत बैठते हैं, अगर आप दो घंटे की खामोशी कर लेते हैं, तो दो घंटे की खामोशी से आपके दिमाग में उन न्यू सेल्स का बनना शुरू हो जाता है जो की आपको अच्छा याद रखने में, क्रियेटिव होने में और रिलाक्स होने में मदद करता है, तो यानि खामोशी एक बहुत बड़ा हत्यार है, जो पहली मौनिंग रूटीन के रूप में आपको अपना लेना है, सुबह उठकर मेडिटेशन कर लें, ध्यान कर लें, इश्वर को याद कर लें, कुछ भी करें, लेकिन थोड़ा दिर शान्त भाव से, शान्त मन से जरूर बैठें, सुबह का महौल जब शान्त होता है, ऐसे समय में अगर आप यूनिवर्स से कम्यूनिकेट भी करते हैं, तो आपका कम्यूनिकेशन भी बहुत क्लियर क्लियर हो होता है, तो पहला हत्यार अपना ये खामोशी को, दूसरा हत्यार विज्वलाइजेशन, विज्वलाइजेशन भी एक ऐसी टेक्निक है, जिसको अगर मौनिंग रुटीन में आपने शामिल कर लिया, तो आप जो भी चीज पाना चाहते हैं अपने जीवन में, उसको विज् चाहे आप एक्जाम में सफल होना चाहते हैं, चाहे गेंस में या बिजनस में या अच्छे हेल्थ को आप अपनाना चाहते हैं, इमेजिस का फोर्म दे दें कि मेरी हेल्थ अच्छी है, मेरी गुटने पूरी तरह से अच्छे हैं और अब मैं डेली सुबह उठके वाक पे जाती हूं, उस चीज को इमेजिन करिए, एक पिक्चर का रूप दे दीजे और सुबह सुबह विज्वलाइज करने से क्या होता है, मैसेज आपके सबकॉंशेस माइंड तक बहुत फास्ट जाता है, जिससे आपका सबकॉंशेस माइंड भी क्रियेटिव हो जाता है, उन च ट्रेक्शिन भी काम करना शुरू कर देता है, जो सोचोगे वही पालोगे, जब आपने रोज रोज सोचा कि आपकी हेल्थ अच्छी है, आपके घुटने एकदम ठीक हो चुके हैं, आप रोज लंबी वॉक पे जाते हैं, फिर भी आपको घुटनों में दर्द नहीं होता, आप रोज इमेजिन करिए कि मेरे घुटने पूरी तरह सोस्त है, मैं रोज लंबी वॉक पे जाती हूँ, तो जो मैसेज आप रोज रोज सुबह विजवलाइज करेंगे, जो पिक्चर आप रोज सुबह देखेंगे, वो समझ लीजे, दिल में दिमाग में छप जाएगी, एक मूवी को ही, आप यूँ समझ लीजे, एक मूवी को ही अगर आपने चार बार, छे बार, दस बार देखा, तो उसका हर सीन, हर डायलोग आपके दिमाग में बस जाता है, कि अब इस सीन पर ये डायलोग ये विक्ति बोलेगा, सेम वही चीज है विजवलाइजेशन, खामोशी और विजवलाइजेशन, दो ऐसे हत्यार हैं, जिनको अगर आपने मौनिंग रूटीन में शामिल किया, तो आप देखिए, ना तो आप चीजों को बल्कि मैनिफेस्ट करेंगे, बल्कि आप, आपकी पस्नालटी ही चेंज होने लगेगी, खामोश, जो शांत जब और आपका दिमाग दोनों रिलाक्स हो जाते हैं, और ये जो रिलाक्सेशन है, ये म्यूजिक सुनकर जो रिलाक्सेशन आपको मिलती है, उससे भी कहीं ज़्यादा रिलाक्सेशन होती है, तो ये दोनों बहुत ही खास चीजे होती हैं, जो अपने मौनिंग रूटीन में आ उतनी ही जरूरी है, तो morning routine में physical activity को भी शामिल करिए, अगर चाहे तो आप इसको भी twin one कर सकते हैं, physical activity में अगर morning walk करते हैं, तो सुबह नंगे पाओं आप घास पे चलने की आदर डाल लीजिए, आपका root चक्रा वैसे ही balance होने लगेगा, आपको fresh air तो मिलेगी ही, साथ में ही आप चीज को recite करेंगे, वो चीज सब conscious mind में ज्यादा गहराई में जाती है, तो अब आप उस चीज को recite करिए, जो चीज आप पाना चाहते हैं, चाहे वेल्थ पाना चाहते हैं, चाहे अच्छी relationship पाना चाहते हैं, यही चीज़े हमारे जीवन में सबसे ज्यादा important होती है तो आपको क्या करना है, एक ही affirmation बना ले, रोज affirmation बदलना नहीं है, कोई भी affirmation बना ले, मैं पूरी तरह healthy-wealthy हूँ, मेरा business बहुत अच्छा चलता है, मेरी health बहुत अच्छी है, रोज उस affirmation को सुबह आपको बोलना है, बैट जाईए और बार उस affirmation को बोलते जाईए, ब कर सकते हैं, इसके अलावा एक बहुत खास चीज होती है, प्रेयर करना, प्रेयर की शक्ति का कोई तुलना नहीं होती है, प्रेयर करना जिस भी ईश्वर को आप मानते हैं, यूनिवर्स को मानते हैं, जिस भी शक्ति को आप मानते हैं, अगर ईश्वर में भी आप विश्व प्रेयर करते हैं तो चाहे गौड हो या यूनिवर्स हो से मानने को बात दे हो जाती है जब आप रोज एक ही बात इश्वर से बोलते हैं निश्चित समय पे बोलते हैं निश्चित बात बोलते हैं तो इश्वर को भी उस पर महत्व देना पड़ता है यह व्यक्ति बार-बार ये चीज मुस्से मांग रहा है, लगता है इसको जरूरत है, यहां भी याद रखिए रोज modify मत करिए अपनी prayer को, रोज रोज मत बदलिए कि आज ऐसा चाहिए, कल वो चाहिए, परसो ये चाहिए, नई, एक चीज पहले ही निधारित कर ले, निशित कर ले सिर्फ उसी को बोली, ईश्वर से प्राथना करिए, सच्चे मन से की जाए प्राथना, तो हमेशा कुबूर होती है, तो साथियों ये है, कुछ छोटी-छोटी सी टिप्स जो की morning routine में शामिल करके आप भी सफलता की तरफ बढ़ सकते हैं, आप भी सफल होना चाहते हैं, तो इन टिप्स को अपने समय की अनुसार, अपनी समय साढ़नी की अनुसार, सुबे इंको अपनाईए, और देखी कैसे आपका भी जीवन धीरे-धीरे बदलने लगता है, अगले वीडियो में मैं शाले नी वर्मा फिर से मिलूंगी तब तक के लिए, नमस्ते